दोस्तों, क्या कभी आप किसी ऐसे ब्लॉग पे गए हैं जिस पे जाके आपको लगे कि यार ये पोस्ट तो पढ़नी चाहिए, फिर दोबारा जाएं रिलेटेड पोस्ट में तब भी आपको लगे ये भी पढ़नी चाहिए, और कई मिनट बाद 10-15 मिनट बाद आपको लगे कि यार आप तो लूप में फंस गए हैं, लगातार आप पढ़े ही जा रहे हैं और उस वेबसाइट से बाहर ही नहीं आए। सारी पोस्ट आपको लगती है इंटरेस्टिंग है। तो कौन सी तरह की पोस्ट होती हैं, पंद्रह तरह की पोस्ट इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। इस तरह की पोस्ट आप कभी भी बना सकते हैं। यदि आपको आइडिया भी नहीं आ रहा होगा ना कि किस तरह आप नई पोस्ट बनाएं, तो ये पंद्रह पोस्ट आप कभी भी देख लीजिएगा, इनमें से किसी पे भी आप कभी भी लिख सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए ये वीडियो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहला है लिस्ट पोस्ट। अब आपका चाहे जो नीश हो, चाहे ट्रैवलिंग हो, चाहे फैशन हो, चाहे एजुकेशन हो, कुछ भी हो, लिस्ट हर चीज़ में अवेलेबल है। एजुकेशन में चले जाइए, बुक की लिस्ट बना दीजिए, कोचिंग सेंटर की लिस्ट बना दीजिए, ऑनलाइन वेबसाइट्स की लिस्ट बना दीजिए, स्कूल कॉलेज किसी भी चीज़ की लिस्ट बना दीजिए। Best school, best college, best MBA institutions, best engineering colleges, कोई भी लिस्ट बनाइए आप, खुद से रिसर्च कीजिए, अच्छी से अच्छी, यूनिक से यूनिक, बेहतर से बेहतर लिस्ट बनाइए, पक्का चलेगी पोस्ट, लोग पढ़ेंगे। अब चाहे आप फैशन में चले जाइए, ट्रेंडिंग फैशन, इस पे लिस्ट बना दीजिए। इलेक्ट्रॉनिक्स में चले जाइए, कैमरा जो है प्रॉपर उन पे लिस्ट बना दीजिए कि बीस हज़ार के अंदर वाले कैमरे या फिर स्पोर्ट्स कैमरे, और ये सब किसी भी चीज़ पे आप लिस्ट बना सकते हैं। अगला चलते हैं नंबर दो, ये है क्विक टिप्स एंड ट्रिक्स। किसी भी चीज़ पे, चाहे वो एजुकेशन हो, फैशन हो, किसी भी चीज़ में आप क्विक टिप्स एंड ट्रिक्स दे सकते हैं, चाहे वो कुछ भी चीज़ हो। अब चाहे मान लीजिए कोई कैमरा से शूट करने वाला हो तो आप कैमरे वाले की भी टिप्स एंड ट्रिक्स दे सकते हैं। पढ़ने वाले को आप बता सकते हैं भैया ऐसे पढ़ लो वैसे पढ़ लो। आप फैशन में बता सकते हैं ऐसे कपड़े पहन लो। मेकअप में आप बता सकते हैं क्विक टिप्स के भाई ऐसे मेकअप कर लो। खाना में आप बना बता सकते हैं कि ऐसे डालोगे तो ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। तो इस तरह से टिप्स एंड ट्रिक्स पे भी आप अच्छी पोस्ट बना सकते हैं। नंबर तीन हमारे पास है टाइमलाइन। टाइमलाइन में क्या होता है कि कोई भी एक हम चीज़ पकड़ लेते हैं, जैसे कि हाल ही में चल रहा है कोरोना वायरस। अगर हम कोरोना वायरस को ही पकड़ लें और इसी की टाइमलाइन हम लिख दें कब कब कौन कौन सी चीज़ हुई, इस तरह की हम कोई पोस्ट बनाएं। एजुकेशन में क्या क्या बदलाव हुए इस पे बना सकते हैं। मतलब इसी तरह की कोई भी एक चीज़ पकड़ के उसमें आ, समय आ, जो भी समय के अंतराल में क्या क्या परिवर्तन होते जा रहे हैं उसकी टाइमलाइन पे भी हम एक पोस्ट बना सकते हैं। और ये भी बहुत एंगेजिंग पोस्ट होती है। जितनी भी पोस्ट मैं आपको बता रहा हूँ ये हाईली एंगेजिंग है, मतलब कोई भी आएगा तो पढ़ेगा ही पढ़ेगा, ये समझ लीजिए। बहुत ही एंगेजिंग पोस्ट होती हैं, इस तरह की आप बनाएंगे तो आपके ब्लॉग के लिए बहुत ही अच्छी है। अगला चलते हैं, अगला होता है हाउ टू और स्टेप बाय स्टेप जो पोस्ट होती हैं वो। इनमें क्या होता है कि किसी भी चीज़ को आप सिखाते हैं हाउ टू, इसमें कोई भी चीज़ आप सिखाते हैं, जैसे अपना मैथ कैसे इम्प्रूव करें, अपनी इंग्लिश कैसे इम्प्रूव करें, अच्छे फ़ोटो कैसे खींचें, अच्छा मेकअप कैसे करें, अच्छा खाना कैसे बनाएं, कुछ भी आप सिखा सकते हैं। तो हाउ टू वाली जितनी भी पोस्ट हैं वो बहुत अच्छी चलती हैं। स्टेप बाय स्टेप गाइड और हाउ टू, मतलब जिसमें आप स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि स्टेप वन में ये करो, स्टेप टू में ये करो, स्टेप थ्री में ये करो। इस तरह की पोस्ट आप किसी भी नीश में बना सकते हैं। चलिए अब अगला चलते हैं। अगला है रिसोर्सेज एंड टूल्स, यानी कि इसमें आप किसी भी नीश में रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं लोगों को या टूल्स प्रोवाइड करते हैं। रिसोर्सेज और टूल्स में हो सकता है आपके ऐप्स हों, ऑनलाइन वेबसाइट्स हों, डाउनलोड्स हों या कोई और इन्फॉर्मेशन हो सकती है। तो इतनी चीज़ें आप प्रोवाइड करते हैं किसी भी नीश में, ये संभव है। मान लीजिए फैशन वाले में ही चले जाएं तो आप बता सकते हैं भैया ये ये जो वेबसाइट है इन पे ट्रेंडिंग फैशन होता है, इन पे जाओ, यहाँ से ख़रीदो, ये शॉप अच्छी है, खादी वाली ये शॉप अच्छी है। तो इस तरह की आप इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। इस वाली में एजुकेशन में आप डाउनलोड दे सकते हैं, रिसोर्सेज की वेबसाइट दे सकते हैं, एनसीईआरटी की वेबसाइट के बारे में बता सकते हैं, कोई क्विज़ वेबसाइट हो उसके बारे में बता सकते हैं, कोई अच्छे ऐप के बारे में आप बता सकते हैं। तो ये सब रिसोर्सेज में आ जाए। अगला चलते हैं, अगला है नंबर छः। नंबर छः है सीजनल पोस्ट। सीजनल पोस्ट में क्या होता है कि आप किसी भी मान लीजिए कोई त्यौहार है वो चल रहा है, दिवाली त्यौहार है, आ, होली त्यौहार है, ईद त्यौहार है, तो इन पे विशेषकर आप पोस्ट बना सकते हैं। किसी भी नीश में बन सकती है कि भैया देखो अभी जो दिवाली आई है इस पे अच्छी फोटोग्राफी ऐसे करें, दिवाली पे मेकअप ऐसे करें, दिवाली पे ऐसे कपड़े पहनें, या दिवाली पे यहाँ यहाँ छूट चल रही है यहाँ से ख़रीदारी करें। तो सीजनल पोस्ट बनाई जा सकती है। सीजनल में आप जीके में देंगे दिवाली क्यों मनाई जाती है, होली क्यों मनाई जाती है, ईद क्यों मनाई जाती है, ये टाइप की जो जीके और एजुकेशनल वेबसाइट है वो टाइप के ऐसे लिख सकते हैं। यानी ये जो पोस्ट है इन सब पे भी बनाई जा सकती है। चलिए अगला चलते हैं नंबर सात। नंबर सात है क्वेश्चन एंड आंसर, यानी FAQ, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। इसमें भी आप किसी भी नीश में बना सकते हैं। मान लीजिए फैशन में अक्सर लोग क्या सवाल पूछते हैं, एजुकेशन में लोग, जैसे मान लीजिए कि एसएससी का एग्ज़ाम होता है, यूपीएससी का एग्ज़ाम होता है, एजुकेशन में लोग पूछते हैं कि तैयारी कैसे करें, आ, कितने साल तक उम्र होती है, कितनी फ़ीस जाती है। तो ये सारी इकट्ठी करके आप एक पोस्ट में एफ ए क्यूज़ लगा सकते हैं और अपने हिसाब से अपनी भाषा में उनके आंसर दे सकते हैं। ऐसे ही फैशन वाले भी एफ ए क्यू आप बना सकते हैं, ऐसे ही किसी भी नीश में आप एफ ए क्यूज़ बना सकते हैं। और ये पोस्ट भी बहुत ज़्यादा पढ़ी जाती है और गूगल के लिए भी, मतलब सर्च इंजन के लिए भी इस तरह की पोस्टें बहुत अच्छी होती हैं। अगला चलते हैं, अगला नंबर आठ। नंबर आठ है रिव्यूज़। रिव्यूज़ में आप किसी भी, जैसे बुक का रिव्यू कर लीजिए एजुकेशन वाले, आ, किसी जैसे फैशन वाले हैं तो फैशन में ब्रांड का रिव्यू कर सकते हैं कोई, नई तरह की ड्रेसेस का भी कर सकते हैं, कैमरों का कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी वाले लैपटॉप का कर सकते हैं, किसी भी चीज़ का आप रिव्यू कर सकते हैं। ब्यूटी वाले किसी ब्यूटी प्रोडक्ट का रिव्यू कर सकते हैं। तो ये रिव्यूज़ वाली जो पोस्ट होती हैं ये भी बहुत अच्छी चलती हैं। आप उसमें अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए, मैंने जब इसको यूज़ किया तो इस तरह था। वो अगर शेयर करेंगे, क्योंकि blogger के पास इंसान आता है उसका पर्सनल एक्सपीरियंस जानने, नहीं तो वो कंपनी की वेबसाइट पे भी जा सकता है किसी की पे, तो उसको मालूम है कि ये जो बंदा बता रहा है ये जेन्युइन होगा, इसने पर्सनल यूज़ किया होगा, वो पर्सनल टच लेने आता है, तो वो आप उसमें डालिए, वो बहुत बेहतर रहता है। नंबर नौ पे आते हैं हम सीक्रेट्स। तो हम किसी भी चीज़ के जैसे सीक्रेट्स इकट्ठे करके जो लोग कॉमनली नहीं जानते उन चीज़ों को एक में बता सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए एजुकेशन में चले जाएं, एजुकेशन में देखते हैं कि भाई बेहतर तैयारी के सीक्रेट्स, फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई करने के सीक्रेट्स। ऐसे ही हम देख सकते हैं ब्यूटी में भी आ, अच्छा मेकअप करने के सीक्रेट्स या अच्छा फ़ोटो खींचने के सीक्रेट्स देख सकते हैं, अच्छा कैमरा खरीदने के सीक्रेट्स देख सकते हैं। मतलब कुछ भी इस तरह के आप जिसमें भी, जिस भी फील्ड में, जिस भी नीश में आपको नॉलेज है उसी में आप बनाइए, ये सीक्रेट वाली आप बना सकते हैं। नंबर टेन, नंबर टेन है मिस्टेक्स, यानी कि आप बना सकते हैं किसी की भी मिस्टेक्स पे, यानी कि फ़ोटो खींचने में ये मिस्टेक कभी ना करें, मेकअप करने में ये मिस्टेक कभी ना करें, तैयारी करने में ये मिस्टेक ना करें, खरीदने में ये मिस्टेक ना करें। तो इस तरह की जो मिस्टेक वाली जो पोस्ट होती हैं ये भी ज़बरदस्त चलती हैं और आप इन पे लिख भी बड़ी आसानी से सकते हैं, क्योंकि कमी निकालना तो सबसे आसान काम है। नंबर ग्यारह, नंबर ग्यारह में आ जाता है ओरिजिनल रिसर्च। जो भी रिसर्च आपने ओरिजिनली करी है, मान लीजिए आपने कोई भी रिसर्च करी हो आपके किसी भी टॉपिक पे, रिसर्च का मतलब वो नहीं होता कि पेपर में पढ़ के आप रिसर्च कर रहे हैं कि भैया संविधान पे रिसर्च कर लिया, पॉलिटी में कुछ भी कर लिया, महात्मा गांधी पे कर लिया, ये नहीं। रिसर्च से मतलब है कि आपका कोई भी, आपका जो नीश है उसमें आपको नॉलेज कितनी डीप है। मान लीजिए आप कपड़ों में आपकी नॉलेज बहुत अच्छी हो सकती है, आपने उसी में कुछ अपना कर लिया हो सकता है आपकी खेती में नॉलेज बहुत अच्छी हो सकती है, कैमरों में आपकी रिसर्च बहुत अच्छी है कि कैमरे का ये वाला लेंस अच्छा होता है, वो वाला लेंस अच्छा नहीं होता है, ये वाले कैमरे में ये वाली खासियत हो, खासियत होती है, ये वाली कंपनी ये वाले कैमरे नहीं बनाती है, और सैमसंग का कैमरा अच्छा होता है और कैनन का कैमरा वैसा होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको जो भी पता है आप बता सकते हैं। आपकी ओरिजिनल रिसर्च जो सिर्फ आप जानते हो, जो सिर्फ आप अपनी भाषा में बता पाएँ, दूसरे की कॉपी करके नहीं। अगला नंबर बारह, नंबर बारह में हमने रखा है प्रिडिक्शंस को, यानी किसी भी चीज़ के बारे में प्रिडिक्शन कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए 2025 में कैमरे इस तरह के होंगे, 2025 में टीवी इस तरह के होंगे, 2025 में पढ़ाई इस तरह से होगी। मान लीजिए अब 2021 के बारे में अगर मैं प्रिडिक्शन करूं कि ऑनलाइन पढ़ाई बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि अभी कोरोना वायरस चल रहा है तो ज़्यादातर स्कूल जो हैं ऑनलाइन पढ़ाई पे ध्यान दे रहे हैं।
तो अब मैं और ज़्यादा प्रेडिक्शन करने लगूँ कि कैमरे में 200 मेगापिक्सल आ जाएगा छोटे मोबाइल के कैमरे में, तो इस तरह के प्रेडिक्शन। अब मैं और प्रेडिक्शन करने लगूँ कि भाई वेबसाइट ऐसी हो जाएंगी, गूगल वैसा हो जाएगा। तो इस तरह से आप किसी भी चीज़ पर प्रेडिक्शन करें और लोग उसको पढ़ेंगे, बहुत चाव से पढ़ेंगे। अगला चल अगला है नंबर तेरह। इसमें आप शेयर कर सकते हैं रूमर्स, यानी कि अफवाहों के बारे में आप बता सकते हैं भैया देखो ऐसी ऐसी अफवाह चल रही है लेकिन ये ठीक नहीं है, आप बता दो, लेकिन आप लेकिन अफवाह फैलाने में कभी शामिल मत होइएगा, नहीं तो आपसे लोगों का ट्रस्ट बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आपको बोलना है कि देखो ये वाली अफवाह चल रही है लेकिन इसकी सच्चाई ये है। आप कह सकते हो 2020 की टेक्नोलॉजी रिलेटेड 20 सबसे बड़ी अफवाहें, आप कह सकते हो एजुकेशन रिलेटेड अफवाहें, आप कह सकते हो फैशन रिलेटेड फलाना ढिकाना, किसी भी तरह की अफवाहों को आप अपनी एक पोस्ट में सम्मिलित कर सकते हो और उनके बारे में बता सकते हो देखो भैया ये सही नहीं है, ये ज़रूर बताना मत भूलना। ऐसा मत करना कि आप अफवाह को उठाओ और पेस्ट कर दो जी ये अफवाह है चलो आगे बढ़ाओ, ऐसा नहीं करना है। नंबर चौदह है एक्सपेरिमेंट। अब एक्सपेरिमेंट ज़रूरी नहीं है कि साइंस के एक्सपेरिमेंट आप करें, लैब में जाके आप एक्सपेरिमेंट करें, वो वाले एक्सपेरिमेंट नहीं, सोशल एक्सपेरिमेंट भी होते हैं और ढेर सारी तरह के एक्सपेरिमेंट भी हो सकते हैं, लेखन में एक्सपेरिमेंट हो सकते हैं, ऑनलाइन परचेजिंग में आपने करे हो हो सकते हैं। तो किसी भी तरह के एक्सपेरिमेंट जो आपने खुद ने करे हों, जो आपके खुद के एक्सपीरियंस से हों, वो आप अपनी पोस्ट में लिख सकते हैं डिटेल में। भाई देखो मैं ऐसा ऐसा गया और ये ये हुआ, ऐसे ऐसे मुझे इससे ऐसे लाभ की प्राप्ति हुई। आप कोई भी हो सकता है कि आपने कहीं से गेन किया हो, पैसा कमाया हो किसी तरीके से स्टॉक मार्केट का या जो भी, इस तरह के एक्सपेरिमेंट हो सकते हैं। साइंस के भी हो सकता है आपने किए हों तो आप उन्हें लिख सकते हैं। हो सकता है आपने मैथ में कुछ एक्सपेरिमेंट कर डाले हों, नए फॉर्मूले कुछ बना दिए हों, तो वो आप शेयर कर सकते हैं, वो भी बहुत बेहतर रहते हैं। अब आते हैं नंबर पंद्रह पे। नंबर पंद्रह है एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस में क्या है? एक्सपीरियंस में आप अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि भाई देखो मैंने ये एक्सपीरियंस से, अपने एक्सपीरियंस से ये सीखा, या यहाँ मैं गया मुझे ये एक्सपीरियंस हुआ। तो इस तरह की जो एकदम रियल एक्सपीरियंस वाली जो पोस्ट होती हैं, ये भी लोग पढ़ना बहुत पसंद करते हैं और बहुत चाव से पढ़ना पसंद करते हैं और पूरी पोस्ट पढ़ते हैं। लेकिन आपको उसको बताने का तरीका आना चाहिए, उसमें बिल्कुल झूठ नहीं होना चाहिए और पूरी की पूरी आपका जो रियल एक्सपीरियंस है आपके खुद के टच के साथ उसके अंदर होना चाहिए। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। आगे भी इसी तरह के वीडियोस मैं इस चैनल पर लेके आता रहूँगा, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिएगा। और यदि कोई भी समस्या हो तो HindiTechie डॉट कॉम हमारे Support Forum में आप जा सकते हैं, उसे ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ कोई भी समस्या आप शेयर कर सकते हैं, साथ मिलके सीख सकते हैं, ढेर सारे सवाल कर सकते हैं, दूसरों के सवालों के जवाब भी दे सकते हैं, तो वो भी एक बार विजिट कर लीजिएगा। फिलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।